हेलो बच्चों, आज हम करेंगे CLASS 3 की हिंदी की कार्यपत्रिका नंबर 158 ए, जो कि 1 फरवरी 2021 की है। बच्चों, यहाँ पर 158 ए इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि एक्चुअली में क्या है, आज से यानी 1 फरवरी, फरवरी से आपकी जो है worksheet की एक दिन में आपको दो worksheet मिलेंगी, ठीक है, अलग-अलग विषयों की, अलग-अलग सब्जेक्ट्स की, ठीक है, दो worksheet आपको मिलेंगी। तो ये नामों से हैं, जैसे 158 ए और 158 बी। तो ऐसे करके दो worksheet आपकी हो गई, एक ए worksheet और एक बी worksheet। तो ये मैंने आपकी ए worksheet की वीडियो बनाई है, 158 ए worksheet, ठीक है, जो कि हिंदी की है। ऐसे ही 158 बी worksheet है जिसकी वीडियो ऑलरेडी अप-, मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप उधर चैनल पर जाकर देख सकते हो, नहीं तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डाल दी है, आप उधर से भी चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। ये worksheet जो है रिमझिम से ली गई है, जिसका पाठ है जब मुझको सांप ने काटा। तो चलिए, ये आज की कार्यपत्रिका हमारी पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका रहेगी, तो इसमें हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet। Let's start. नमस्ते प्यारे बच्चों, आपने पाठ जब मुझको सांप ने काटा ध्यानपूर्वक पढ़ा होगा और यह भी जाना होगा कि कैसे झाड़ फूंकने वाले बूढ़े आदमी ने सारे गांव के सामने बालक की जान बचाने का झूठा नाटक किया। तो बच्चों, ये पाठ जब मुझको सांप ने काटा, ये तो आपने पढ़ा होगा ध्यानपूर्वक, यानी ध्यान लगाकर। तो इसमें क्या हुआ था कि इसमें बच्चे को सांप ने ना काट कर बर ने काटा था, और जब वो झाड़ फूंकने वाले बूढ़े आदमी के पास गए तो सारे गांव के सामने बालक की जान बचाने का झूठा नाटक किया। किसने? झाड़ फूंकने वाले ने। तो ये आपको चैप्टर अच्छी तरीके से पढ़ना है, आपको समझ आ जाएगा। चलिए अब देखते हैं कि हमने पाठ से और क्या-क्या सीखा। तो अब हम आगे देखेंगे, हमने जो जो भी सीख रखा है उसको हम एक और बार उसका रिवीजन करेंगे। तो प्रश्न एक है, बच्चों पाठ से लिए गए निम्नलिखित वाक्यों को बोलकर पढ़िए और जिस क्रम में ये पाठ में आए हैं उसके आधार पर इनकी क्रम संख्या लिखिए। उदाहरण के लिए जो वाक्य पाठ में पहले आया है उसके आगे एक लिखा है, ऐसे ही बाकी वाक्यों की क्रम संख्या भी खाली बॉक्स में भरिए। तो आपसे बोला गया है बच्चों कि आपको क्या करना है, अ, जो वाक्य पाठ में पहले आया है उसके आगे एक लगाएँगे। फिर मान लीजिए एक वाक्य पाठ में सबसे पहले आया है तो उसके आगे हमने एक लिख दिया। फिर जो दूसरा वाक्य है जो पाठ में दूसरी टाइम आया है तो उसके आगे हम दो लिखेंगे। मीन्स जो पहले आया है उसके आगे एक, फिर जो, अ, दूसरे बार आया है उसके आगे दो, फिर तीन, चार, पाँच, इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। आप, I hope आपको समझ आया होगा। तो चलिए देखते हैं।
एक यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है, बालक ने खेलते हुए अहाते में छोटा सा सांप रेंगते हुए देखा। ये सबसे पहले हुआ था, उसने कहानी में देखा था अहाते में एक छोटा सा सांप रेंगते हुआ, है ना? फिर दूसरे टाइम क्या हुआ था उस स्टोरी में, देखिए ये वाला सेंटेंस, शाम को खेलते समय बालक को बर ने काट खाया, है ना? ऐसा ही तो हुआ था, उसे बालक ने, उस बालक को बर ने काट लिया था। तो ये हमारा दूसरा वाक्य हो गया, इसके आगे हम दो लिखेंगे। फिर तीसरे बार क्या हुआ था कहानी में, सांप का नाम सुनकर नानी डर गई थी और जोर से चिल्लाने लगी थी, है ना? तो ये तीसरा वाक्य। और चौथा वाक्य होगा, नाना नानी ने समझा कि उसे सांप ने काटा है, वे तुरंत उसे झाड़ फूकने वाले आदमी के पास ले गए। तो ये हो गया हमारा चौथा सेंटेंस, वो कहाँ ले गए थे? झाड़ फूक वाले आदमी के पास, है ना बच्चों? उसके बाद जो आखिर में हुआ था, नाना जी ने झाड़ फूक करने वाले बूढ़े आदमी को बहुत से उपहार भी दिए थे। तो ये हमारा पांचवा वाक्य बन जाता है। तो ये हमारे सारे वाक्यों के आगे हमने चिन्ह लगाए कि ये कौन कौन से वाक्य हैं, किस किस नंबर पर आए हैं। अब प्रश्न दो बच्चों, प्रश्न दो है, नीचे लिखे वाक्यों को बोलकर पढ़िए। यदि विराम चिन्ह सही जगह लगे हैं तो वाक्य के आगे खाली स्थान पर सही का निशान बनाइए, अन्यथा गलत का निशान बनाइए। तो हमने इस चैप्टर में विराम चिन्ह पढ़े थे, आई होप याद होगा आप लोगों को। तो विराम चिन्ह जो था वो हमने पढ़े थे, कई प्रकार के होते हैं। तो अब विराम चिन्ह अगर सही जगह लगे हैं तो हमें उस वाक्य के आगे टिक का निशान लगाना है, अगर गलत जगह लगे हैं तो क्रॉस का निशान, ठीक है। तो देखिए, केचुआ, गिरगिट और सांप रेंगने वाले जीव हैं। अब यहाँ कौन कौन से विराम चिन्हों का प्रयोग हुआ है बच्चों? एक तो इसका अल्प विराम चिन्ह, अल्प विराम चिन्ह तो सही जगह लगा है, और ये पूर्ण विराम चिन्ह जब वाक्य खत्म हो गया तो अंत में लग चुका है, तो ये वाक्य हमारा एकदम सही हो जाता है। अब देखो, बर किस रंग की होती है? अब यहाँ पर पूछा गया है कि किस रंग की होती है, तो ये तो एक पूछने वाला वाक्य हो गया, प्रश्न पूछने वाला वाक्य हो गया। तो याद है ना आपको प्रश्नवाचक चिन्ह, जब भी हम किसी वाक्य में प्रश्न पूछते हैं तो उसके आगे प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है, लेकिन यहाँ पर तो पूर्ण विराम लग गया, तो ये हमारा गलत वाक्य है। मेरे नाना नानी मुझे प्यार करते हैं, ये अल्प विराम चिन्ह जो है वो आखिर में लगा है, जबकि अल्प विराम चिन्ह हमेशा वाक्य के बीच में लगता है जब हमें थोड़ी देर के लिए रुकना होता है, लेकिन यहाँ पर तो अंत में लगा। अंत में क्या लगता है बच्चों? पूर्ण विराम चिन्ह, जिसका साइन इस तरीके से होता है, ठीक है। तो ये वाक्य हमारा गलत हो गया। फिर हाय, ये क्या हो गया? तो देखिए, हाय जो है ये हमारा भाव है। भाव के आगे हमेशा विस्मयादिबोधक चिन्ह लगता है, जिसका साइन किस प्रकार का होता है? इस तरीके का।
एक लाइन खींचते हैं, फिर उसके नीचे एक डॉट रख देते हैं। तो ये विस्मयादिबोधक चिन्ह होता है। आई होप याद होगा आपको। वो कब लगता है? जब भी हम कोई भाव प्रकट कर रहे हों, दुख का, खुशी का, डर का, भय का, है ना? तो देखिए यहाँ ये भाव प्रकट हो रहा है हाय, लेकिन इधर पूर्ण विराम चिन्ह लग गया है, जबकि पूर्ण विराम चिन्ह वाक्य के अंत में लगता है। तो ये वाक्य हमारा गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर तीनों वाक्य गलत हैं एक को छोड़ के, ठीक है। तो ये हमारा प्रश्न दो हो गया। प्रश्न तीन, पाँच में आए ऐसे कोई तीन वाक्य खोज कर लिखिए जिनमें कोई क्रिया हो रही हो। क्रिया भी हम लोगों ने पढ़ रखा है। क्रिया यानी किसी काम, काम को हम क्रिया बोलते हैं। अगर कोई काम कर रहा है तो वो वो क्रिया कर रहा है, है ना। तो हमने पढ़ा था पिछले हिंदी की वर्कशीट में। उदाहरण, सांप अहाते में रेंग रहा था। तो यहाँ पर रेंग रहा था, ये जो है वो क्या है? वो क्रिया है, क्योंकि रेंगना क्या हो जाता है बच्चों? क्रिया हो जाती है। क्रिया रेंग यानी वो काम कर रहा है, रेंग रहा है, ठीक है। अब हमें तीन वाक्य लिखने हैं ऐसे उस पाठ में से खोज कर जिनमें क्रिया हो रही हो। किस पाठ में से? जब मुझे सांप ने काटा, ठीक है। आप पाठ में से खोज कर खुद लिख सकते हैं, नहीं तो ये वाले मैंने लिखवा दिए आपको, ये भी लिख सकते हैं। शाम को खेलते समय बालक को बर ने काट खाया। तो देखिए काट खाया, ये काट खाया मतलब काटना यानी काम किया उसने, काट, ठीक है। और खेलते, खेलते यानी वो खेल रहा है, कोई काम कर रहा है, तो खेलते क्रिया हो गई और एक काट खाया क्रिया हो गई। और अब दो, दूसरा वाक्य हमने लिखा है, बालक ने खेलते हुए अहाते में एक सांप रेंगते हुए देखा। तो देखिए खेलते खेलते हो गया एक, और एक रेंगते, ये दो हमारे हो गए क्रिया फिर से। अब सेंटेंस नंबर तीन जो हमने लिखा है वो है, सांप का नाम सुनकर नानी डर गई और जोर से चिल्लाने लगी। चिल्लाने लगी, ये चिल्लाना उन्होंने एक काम किया, चिल्लाया, और यहाँ पर डर गई, ये भी एक क्रिया है, है ना। तो ये तीसरा, तो ये हमने तीन वाक्य लिखे हैं, इनमें कुछ ना कुछ क्रिया यानी काम हो रहा है। अब प्रश्न चार देखते हैं। नीचे दिए गए शब्द जाल में से रेंगने वाले जानवरों के नाम खोजिए और रोचक तथ्यों को बोलकर पढ़िए। रोचक तथ्य यानी फैक्ट्स, फैक्ट्स यानी उनके बारे में नई नई चीज़ें जानना। तो हमें क्या करना है, ये एक शब्द जाल है, इसमें से रेंगने वाले जीवों को ढूंढना है, यानी वह ऐसे जानवर जो कि रेंगते हैं ज़मीन पर, उनको ढूंढना है और उनके बारे में यहाँ पर हम कुछ नई नई बातें जानेंगे। तो सबसे पहले सांप, सांप को हमें ढूंढना है। तो सांप कहाँ है बच्चों? जी हाँ, ये रहा हमारा सांप। सांप को हम इस तरीके से गोला कर देंगे। अब सांप के कान नहीं होते। ये रेंगने वाले जीवों से जुड़े कुछ रोचक तथ्य हैं कि सांप के कान नहीं होते।
समझ गए बच्चों? तो वह बीन की धुन सुनकर नहीं नाचता, अपितु वह बीन बजाने वाले सपेरे से डरकर अपना फन फैलाता है और हमें लगता है कि वह झूम रहा है। तो ये देखिए कितनी हमें अच्छी बात बताई गई। आप लोगों को नहीं पता होगा ये कि जो सांप है वो बीन की धुन सुनकर नहीं नाचता। हम क्या सोचते हैं? हम ये सोचते हैं कि बीन बज रही है तो वो जो सांप है वो सुनकर नाच रहा है, उसे मज़ा आ रहा है, लेकिन नहीं, वो बीन सुनकर नहीं नाचता। अपितु परंतु वो किसकी वजह से नाचता है? सपेरे के डर की वजह से। वो बीन बजाता है ना सपेरा तो उसे डर लगता है सांप को, तब वो नाचता है, अपने फन तभी फैलाता है। ऐसा नहीं है कि वो बीन की धुन सुनकर नाचता है, ऐसा नहीं है। वो सपेरे के डर से अपना फन फैलाता है और नाचता है और हमें लगता है कि वो झूम रहा है। तो ये सांप के बारे में रोचक तथ्य हैं, हमें इधर इसके पर गोला करना है। अब हम गिरगिट को गिरगिट को ढूंढेंगे शब्द जाल में। गिरगिट कहाँ है? यहाँ पर हम ढूंढते हैं, ये रही गिरगिट, ठीक है। गिरगिट का रोचक तथ्य है, गिरगिट अपनी त्वचा का रंग बदल सकता है। तो ये तो आपने देखा होगा ना, आ, हमने तो पता है गिरगिट को अपना रंग बदलते हुए भी देखा है। जिन बच्चों ने देखा है वेरी गुड, और जिन्होंने नहीं देखा तो वो अपनी त्वचा का रंग बदलता है, ये तो आप सभी को पता होगा। और वह अपनी दानों दोनों आँखों की को एक ही समय में अलग अलग दिशाओं में घुमा सकता है। मतलब दोनों आँखों को, हम लोग तो क्या करते हैं एक समय में एक ही चीज़ देख पाते हैं दोनों आँखों से, वो अपनी दोनों आँखों को एक समय में अलग अलग दिशाओं में घुमा सकता है। देखिए कितनी रोचक बात बताई हमें गिरगिट के बारे में। तो ये गिरगिट का रोचक तथ्य है। अब कछुए, कछुआ ढूंढेंगे, कछुआ कहाँ लिखा हुआ है? ये रहा केचुआ, ठीक है। तो कुछ केचुए 150 साल या उससे ज़्यादा साल भी जीवित रह सकते हैं। तो केचुओं की लाइफ, पूरा लाइफ टाइम जो होता है वो 150 साल का होता है बच्चों। कुछ कछुए इससे भी ज़्यादा साल जी लेते हैं। तो 150 कितने साल होते हैं? काफ़ी होते हैं ना। तो कछुआ का ये हमारा फैक्ट हो गया। अब छिपकली, छिपकली को ढूंढ लेते हैं सबसे पहले, फिर इसका रोचक तथ्य हम पढ़ेंगे। तो ये इधर हमारी ये छिपकली, ठीक है, छिपकली यानी लिजार्ड, देखी होगी आप लोगों ने। तो छिपकली और सांप सूंघने के लिए भी जीभ का प्रयोग करते हैं। तो ये सांप के सांप के बारे में भी रोचक तथ्य है और छिपकली के बारे में भी कि ये दोनों सूंघने के लिए भी सूंघने के लिए भी जीभ का प्रयोग करते हैं। हम तो नाक से सूंघते हैं, ये लोग जीभ से ही सूंघते हैं बच्चों, ठीक है। और ये हमारा मगरमच्छ एक और मिल गया हमें इधर, मगरमच्छ। सारे तथ्य खत्म हो गए, मगरमच्छ हमें एक और जीव मिल गया इधर बीच में, ठीक है। तो ये सारे हमारे हो गए, इन पे हमें लगा दी, हमने लगाना था और हमने इनमें लगा दिया, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं प्रश्न नंबर पाँच।
कहानी ने में नाना जी झाड़ फूकने वाले आदमी को बहुत सारी चीज़ें भेंट में क्यों दी थीं? तो कहानी में नाना जी ने झाड़ फूक वाले आदमी को काफ़ी सारी चीज़ें भेंट में दी थी, लेकिन क्यों दी थी बच्चों, ये आपसे पूछा गया है। हाँ, तो बताइए क्यों दी थी, किस लिए दी होंगी? इसलिए दी होंगी ना क्योंकि उन्हें लगा कि बालक की जान उसी झाड़ फूकने वाले आदमी ने बचाई है, तो इसलिए उन्होंने भेज दी। तो चलिए बच्चों, इसका आंसर करते हैं। प्रश्न नंबर पाँच का हम आंसर करते हैं। क्योंकि उन्हें लगा झाड़ फूकने वाले ने ही उस बालक की जान बचाई है, तो ये हमारा उत्तर हो गया। किसका? उत्तर नंबर पाँच, ठीक है, ये ऊपर, क्योंकि उन्हें लगा झाड़ फूक वाले ने ही उस बालक की जान बचाई है, ठीक है, तो ये हमारा उत्तर नंबर पाँच हो गया। इसको आप करेंगे। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट बच्चों। आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ आई होगी। यहाँ पर नोट दिया गया है। नोट है, पुनरावृत्ति कार्यपत्रिका के अभ्यास हेतु अपनी रिमझिम की कार्यपुस्तिका में से प्रश्न संख्या 118 व 124 कीजिए। तो अगर आपको और अभ्यास करना है अपनी कार्यपत्रिका का, तो आप अपनी रिमझिम की कार्यपुस्तिका में से प्रश्न संख्या 118 और 124 कर सकते हैं। तो ये आज की वर्कशीट थी। आई होप आपको समझ आई होगी। कुछ भी समझ नहीं आया आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो आपकी worksheet one five eight A ख़त्म होती है। And thank you for watching. Please इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए एंड लाइक कीजिए इस वीडियो को। Thank you.